ये liquid fertilizer एक तरह का तरल पदार्थ होता है, जिसे पौधों के लिए पोषक तत्वों की कमी को दूर करने के लिए हम लोग बनाते हैं। दोस्तों, इसका यूज़ हम लोग पौधों की ग्रोथ और फल फूल लाने के लिए करते हैं। यूँ तो बाज़ार में कई तरीके के liquid fertilizer आते हैं, पर उनमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ केमिकल का अंश मिला होता है, जिसको कि यूज़ करने से हम लोगों के गर्मियों में पेड़ ख़राब हो जाते हैं। दोस्तों, इसलिए गर्मियों में बाज़ार का कभी भी केमिकल fertilizer यूज़ नहीं करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यूँ तो हम लोग घर में रोज़ सब्जियों के छिलकों को या तो फेंक देते हैं या फिर उसके कंपोस्ट बना लेते हैं, किंतु आज मैं आप लोगों को हरी सब्जियों के छिलके से किस प्रकार से liquid fertilizer बनाई जाती है और उसको यूज़ करने का तरीका बताती हूँ। दोस्तों, इस liquid fertilizer को बनाने के लिए आप लोग आलू का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आलू के छिलकों में आयरन बहुत पाया जाता है। इसके अलावा लौकी, तरोई, खीरे में मैग्नीशियम, पोटेशियम, मिनरल्स और कई तरीके के विटामिन्स पाए जाते हैं। दोस्तों, प्याज के छिलके में कॉपर की बहुत मात्रा पाई जाती है। इन सभी से मिला के बनी हुई ये liquid fertilizer हमारे पेड़ों के लिए वरदान के रूप में साबित होती है। इन सभी सब्जियों के छिलकों को आप कलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद किसी एक बड़े बर्तन में इसको डालकर इसमें तीन से चार गुना पानी डालकर इसको 24 घंटे के लिए छांव वाली जगह पर रख दीजिए। दिन में एक या दो बार इसको चला ज़रूर दीजिए। आप 48 घंटे बाद देखेंगे कि हमारी ये liquid fertilizer बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अब आप इस liquid fertilizer को छान लीजिए। छानने के बाद इसमें दो गुना पानी मिलाकर आप अपने पेड़ पौधों में डाल सकते हैं। आप देखेंगे कि कुछ ही समय बाद हमारे पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं और जिसमें ग्रोथ नहीं हो रही होती है या जिसमें फ्रूटिंग फ्लावरिंग नहीं हो रही होती है वो भी स्टार्ट हो जाती है। इस liquid fertilizer को आठ या दस दिन के अंतर पे पेड़ पौधों में आप डालते रहिए। आप देखेंगे कि आपको रिजल्ट बहुत जल्दी नज़र आने लगेगा। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।